हलो माई यूट्यूब फैमली कैसे हैं आप सब आई हो बिल्कुल ठीक होंगे और एक बार फिर से मैं आपके साथ अजूड चुकी हूँ नाइट सिरम लेकर अगर आप रात को सो रहे हो और इतने महंगे महंगे सिरम टॉनर आप यूज नहीं करना चाहते हो और एफोर्डेव करके देखना वन वीक तो आपको पका फर्क नजर आएगा अपने फेस पे तो चलिए ज्यादा लेट नहीं करते हैं और वीडियो साथी बढ़ाते हैं सबसे पहले आपको क्या करना है अपने पालों को अच्छे से टैक करनेता है रात को सोने से पहले और फिर उसके बाद क् किचन में वर्क काम करके आते हैं या कोई और जोग बगारा करते हैं वर्किंग मूमेन है तो हमारे फेस पे रहती है टाइनिंग पूरे दिन की थकावर्ट और स्वैटिंग होती है इतनी सारी तो वह सब रिमूब करता है और हमारी स्कीन सिरम जो है नाइट क्रीम कहीं है तो हमें क्या करना है गास तीमाठर को ऊब दनी कर लेना है इस तरीके से चिक हैं उसके बाद एक हफता रेखलर करना ही है तीमाठर को अपने फेस बे मसाज करनी है और देली रात को सोने चाहती इस तरीके से 10-50 मिनट्स तक आप करते रहिए आपको कोई भी सीरम बगारा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और एक अब तर एगलर करके देखिए इससे आपको अच्छा टाइनिंग रिमूब रहेगी और फेस ग्लोइंग रहेगा आपका और नाइट क्रीम की यूज़ करने की भी ज़रूरत नहीं है आपको ये दिखिए ये इजिली सबके घर में होता है बिल्कूल एफ़ोड़ेबल है ये एक हफ़ता रेगुलर करके देखिए रात को सोने से पहले सोने से पहले 15-20 मिनिट तो आप देए सकते हैं अपनी स्कीन को अपने लिए इससे आपकी थकावट भी दिन भर की दूर हो जाएगी ये देखिए मैं बस सोने ही जा रही थी तो मैंने सोचे ये आपके साथ भी छेर कर लूँ क्योंकि मुझे भी यूज करना था ये चीज तो मैं फुद ये यूज करती हूं जब जबर्क ज्यादा हो जाता है पालर में और घर पर चीजन में काम तो मैं डेली उस टाइम तो ये जरूर यूज करती हूं ये देखिए मैंने नाइट सूट भी वेयर कर लिया है ये देखिए मेरा टिमाटो फीनिश हो चुका है मोस्ली हाफ ठीक है इस प्रीके से आपको करना है पूरे फेस पे अच्छे से मसाज सिर्फ आधा टिमाटर लेको डेली इसके बाद क्या करना है आपने एक इसी की हैल्प से प्रेस को क्लीन कर लेना है इस तरीके से ये आपको इसली एफोर्डबल है और सबके घर में टिमाटर होते हैं तो आप एक हफ्ता वन वीक ओनली करके देखिए आपको रिजल्ट महसूस होगा तो प्लीज मुझे कमेंट शेक्शन में जुरूर बताना किस-किस ने ये किया और उसके बाद आप करें अलोवेरा जेल ले सकते हैं या फिर रोज़ वाटर ले सकते हैं जो कुछ भी आपके घर में अवलेबल है आप वो चीज ले सकते हैं या फिर कोई कॉल्ड प्रीम भी ले सकते हैं सिर्फ आपको अपनी फेस को रिलाक्स फिल कराने के लिए करना है इतना सही लेना है इसके बाद इससे आपको अपने फेस पे हलके हलके हैं से इस तरीके से आपको मसाज करने है स्टेप बाइस आज पालर में बहुत काम था तो मेरी सारी दियुक्त है जब हमें कोई स्टेट्च होता है या टेंशन होती है जादा या कुसी पाथ का लौड होता है आपक मसाज़क हरना हे ऐसके बाद थोड़ा सांत करने के बहुत अच्छा रिलेक्स करना आपकर्श करना हुट थोड़ा साग्या वह बहुत अच्छा रिलेक्स हीलोगा आपको I am sure बहुत ही अच्छा रिजर्ट मिलेगा आपको ये डेली एक हफता आप करके देखिए अपने फेस पे ये देखिए किस तरीके से मैं घुमा रही हूँ इसके बाद इसको भी यहां पे स्टॉप करना है यहां से जाके इस ये पीछे प्रेशर देना है यह देखिए यह देखिए आइब्रोज अपनी ठीक करनी है डाप करने के लिए अगर आपकी आइब्रोज हल्की है तो इससे ये भी आपको फायदा हो जाएगा जो आइब्रोज आपकी हलाइड है जिसकी वो अच्छी से हो जाएंगी डाप देखिए मेरी आइब्रोज क्रोज कितनी प्यारी है तो ये मैं करती हूँ जब भी मुझे लगता है कि टाइनिंग जादा फेस पे हो गई है और मेरे को बहुत टायर फील हो रहा है आज मैंने बहुत जादा वर्कलोड ले लिया है तो मैं उस दिन तो डेफिनेंटली करती हूँ बस इसके बाद आप फेस बोश कर सकते हो शावर ले सकते हो और गुद नाइट टेक एर अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना सब्सक्राइब करना ज्यादा अच्छी लगे तो वीडियो शेयर भी करना और बहुत बहुत वैलकम हैं आपका मेरे चैनल पे आने के लिए तो फ्लीज ग्यार थोड़ा सा सपोर्ट कर दो यू न्यू यूट्यूपर है हम वीडियोज अच्छी लगया तो फ्लीज चैनल को सब्सक्राइब लाइक कर देना ओके सो बाई बाई गुड नाइट बाई टेक केर लग दिर्स ओल